जय हिंद दोस्तों। तो इस वीडियो में बात करते हैं Purnea University पूर्णिया सेशन 22 से 25 या 21 से 24, जो भी विद्यार्थी का पार्ट वन में प्रमोट लग गया था या एब्सेंट हो गया था या उसका रिजल्ट पेंडिंग हो गया था या फेल हो गया था, उन सभी विद्यार्थियों के लिए यूनिवर्सिटी के द्वारा एक विशेष एग्जाम लिया जाएगा, जिसके लिए कि फॉर्म भरने का डेट निकाल दिया गया। जी हाँ दोस्तों, जिसका डेट 10 अप्रैल से लेकर 15 अप्रैल तक दिया गया है। तो मैं बात करता हूँ इसमें कौन कौन फॉर्म भर सकता है। वो सभी विद्यार्थी फॉर्म भर सकता है जिस विद्यार्थी का पार्ट वन में कुछ प्रॉब्लम हो गया था, जैसे कि प्रमोट हो गया था या पेंडिंग हो गया था या फेल हो गया था, तो उन सभी विद्यार्थी का फॉर्म फिलअप हो रहा है। तो इस वीडियो में बात करते हैं कि इसका फॉर्म कैसे फिलअप करें पार्ट वन का, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल या क्रोम ओपन करेंगे। ओपन कर लिए। ओपन करने के बाद सिंपली आपको क्या सर्च करना है, Purnea University पूर्णिया सर्च करेंगे। चलिए सर्च करते हैं Purnea University पूर्णिया। सर्च कर लिए। सर्च करने के बाद देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आएगा, एक नया इंटरफेस आएगा। यहाँ आने के बाद यहाँ देख सकते हैं ये लिखा हुआ है triple W dot university dot A C dot in, ठीक है। आपको क्या करना है, इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद ऑफिशियल साइट में आ जाइएगा Purnea University पूर्णिया का। यहीं से सारे काम होता है, या रिजल्ट चेक करना हो या फॉर्म भरना हो या रजिस्ट्रेशन करना हो या कोई नोटिस निकालना हो या एडमिशन करवाना हो, यहीं सभी काम होता है, इसी साइट से सभी काम होता है, ठीक है। यहाँ आने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, पार्ट वन का फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या करना है, ध्यान दें यहाँ आने के बाद आपको इस तरह का टैब नहीं दिखाई देगा, ठीक है। जब आप मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं, लैपटॉप या पीसी से कर रहे हैं तो आपको इस तरह का टैब दिखाई देगा, लेकिन अगर मोबाइल फ़ोन से कर रहे हैं तो आपको इस तरह का टैब नहीं दिखाई देगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, साइड में थ्री डॉट लिखा होगा, ठीक है, इस तरह का देखिए थ्री डॉट होगा, इसमें क्लिक करके आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है। उसके बाद भी फिर भी आपको इस तरह का साइट दिखाई नहीं देगा। डेस्कटॉप साइट करने के बाद भी आपको इस तरह का साइट नहीं दिखाई देगा, इस तरह का टैब नहीं दिखाई देगा। तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, थ्री लाइन होगा, ठीक है। फिर देखिएगा मोबाइल फ़ोन में कहीं साइड में इस तरह का थ्री लाइन बना रहेगा, ठीक है। उसमें आपको क्लिक करके इस तरह का टैब में लाना है। फिर अगर फिर आने के बाद आपको क्या करना है, एग्जामिनेशन एंड रिजल्ट, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद फिर आपको यहाँ देख, देख सकते हैं नीचे क्या लिखा हुआ है, एग्जामिनेशन फॉर्म, आपको इसमें क्लिक करना है। चलिए इसमें क्लिक कर लेते हैं। इसमें क्लिक करने के बाद एक फिर नया इंटरफेस खुलेगा। यहाँ आने के बाद सिंपली यहाँ से आप कट या यहाँ से क्लोज भी कर सकते हैं। चलिए क्लोज कर दिए। क्लोज करने के बाद यहाँ यूजर नेम का जगह आपको क्या करना है, विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड की जगह में P A double S W O R D, छोटी P A double S W O R D डालना है। उसके बाद इंस्टीट्यूट का इंस्टीट्यूट नेम के जगह में जिस कॉलेज में आपका नामांकन हुआ है उस कॉलेज यहाँ सेलेक्ट करेंगे। जैसे देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे कॉलेज आ गया है, आपका जिस कॉलेज में नामांकन है उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सिंपली यहाँ कैप्चा फिलअप करेंगे, उसके बाद फिर लॉगिन करेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद अगर आपका लॉगिन नहीं हो रहा है तो कोई बात नहीं है, आपको क्या करना है, यहाँ फॉरगेट पासवर्ड में क्लिक करना है। फॉरगेट पासवर्ड में क्लिक करने के बाद यहाँ क्या करना है, विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद सिंपली आपको क्या करना, क्या करना है, रीसेट पासवर्ड में क्लिक करना है, आपका पासवर्ड रीसेट हो जाएगा, ठीक है। और रीसेट पासवर्ड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ कर, क्या करना है, क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद फिर वही विद्यार्थी का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ डालेंगे, उसके बाद पासवर्ड डालेंगे। रीसेट पासवर्ड करने के बाद भी पासवर्ड आपका पासवर्ड ही रहेगा, छोटी P A double S W O R D. उसके बाद इंस्टीट्यूट नाम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कैप्चा फिलअप करेंगे, उसके बाद लॉगिन करेंगे, आपका लॉगिन हो जाएगा। चलिए एक विद्यार्थी का लॉगिन करके आपको बताते हैं, मेरे साथ वीडियो में बने रहें। रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिए हैं, उसके बाद यहाँ पासवर्ड डालना है, छोटी P A double S W O R D. उसके बाद कॉलेज नाम सेलेक्ट करना है, इंस्टीट्यूट का नाम सेलेक्ट करना है, जिस कॉलेज में आपका नाम विद्यार्थी का जिस कॉलेज में नाम है उसको सेलेक्ट करते हैं। चलिए जिस विद्यार्थी का जिस कॉलेज में नाम है सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद सिक्योरिटी कोड डालना है, यानी कि कैप्चा फिलअप करना है, जैसे जैसे लिखा हुआ है कैप्चा उसे उसे फिलअप करना है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, लॉगिन में क्लिक कर दो। लॉगिन में क्लिक करने के बाद विद्यार्थी का फिर नया डैशबोर्ड ओपन होगा। देख सकते हैं विद्यार्थी का नया डैशबोर्ड ओपन हो गया है। यहाँ आने के बाद देख सकते हैं साइड में विद्यार्थी का नाम लिखा हुआ है और इधर देखिए इधर डैशबोर्ड में क्या क्या लिखा हुआ है, ex regular, regular registration, back registration, ठीक है, एडमिट कार्ड, मार्कशीट नोट, इस तरह से लिखा हुआ है। तो यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, विद्यार्थी का एग्जाम एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए तो यहाँ ध्यान दें हम क्या बता रहा हूँ मैं, जो विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया, ठीक है, पार्ट वन का एग्जाम फॉर्म नहीं फिलअप किए थे पिछले साल, तो उस विद्यार्थी का फॉर्म यहाँ से फिलअप होगा। कहाँ से फिलअप होगा, एक्स रेगुलर या रेगुलर रजिस्ट्रेशन, जो विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया था, एक बार भी फॉर्म फिलअप नहीं किया था, ठीक है, एग्जाम नहीं दिया था, तो उस विद्यार्थी का फॉर्म यहाँ से फिलअप होगा। देख सकते हैं यहाँ से यहाँ से फॉर्म फिलअप होगा। यहाँ आने के बाद सिलेबस ये सब सबको सेलेक्ट करना है, ठीक है, बैच सेलेक्ट करना है, उसके बाद सेशन सेलेक्ट करना है, सिंपली आपको यहाँ कुछ टाइपिंग नहीं करना है, कोर्स सेलेक्ट करना है, उसके बाद डुप ई सेलेक्ट करना है, उसके बाद क्या करना है, ईयर सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन जो विद्यार्थी पार्ट वन में प्रमोट हो गया था या फेल हो गया था, ठीक है, या उसका रिजल्ट पेंडिंग था या एब्सेंट हो गया था, यानी कि प्रमोट ही हो गया था, तो इस विद्यार्थी का फॉर्म यहाँ से फिलअप नहीं होगा। उस विद्यार्थी का फॉर्म कहाँ से फिलअप होगा, बैक रजिस्ट्रेशन से फिलअप फॉर्म फिलअप होगा। कहाँ से फिलअप होगा, जो विद्यार्थी, फिर मैं बता दूं, जो विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिए थे, पार्ट वन का एग्जाम नहीं दिया था, तो उस विद्यार्थी का फॉर्म फिलअप इस एक नंबर वाले कॉलम से होगा, ठीक है, एक्स रेगुलर या रेगुलर रजिस्ट्रेशन से। लेकिन जो विद्यार्थी पार्ट वन का फॉर्म भी फिलअप कर दिए थे और पास और एग्जाम भी दे दिए थे, लेकिन पास नहीं हुआ था, किसी कारणवश प्रमोट हो गया था या फेल हो गया था, तो उस विद्यार्थी का फॉर्म फिलअप बैक रजिस्ट्रेशन से होगा। कहाँ से होगा, यहाँ ये बैक रजिस्ट्रेशन से इसमें क्लिक करना पड़ेगा उसको। इसमें क्लिक करने के बाद ये सारे चीज़ सेलेक्ट करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक यहाँ से सेलेक्ट होगा। देख सकते हैं इस विद्यार्थी का जो टैब खोले हुए हैं, तो ये विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया था, ठीक है, तो उस विद्या इस विद्यार्थी का फॉर्म यहाँ एक नंबर कॉलम से सेलेक्ट होगा और यहाँ आने के बाद देख सकते हैं इसका सभी कुछ सेलेक्ट हो रहा है। लेकिन इसमें बैक रजिस्ट्रेशन में जाते हैं तो इस विद्यार्थी का यहाँ नहीं हो रहा फिलअप। देखिए ये ब्लैंक है, ये ब्लैंक है, तो मतलब इसका बैक रजिस्ट्रेशन से फॉर्म फिलअप नहीं होगा, उस इसका रेगुलर रजिस्ट्रेशन से फॉर्म फिलअप होगा। फिर भी अगर मेरा बात आप लोग को समझ में नहीं आया तो आपको क्या करना है, दोनों कॉलम में आके दोनों कॉलम में एक बार चेक कर लेना है कि आपका फॉर्म किस में फिलअप होता है। जिसमें लिखा होगा फर्स्ट सेमेस्टर तो उसमें आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा, अगर ऐसा करने के बाद भी अगर आप फॉर्म खुद से फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं तो वीडियो के लास्ट में दो मोबाइल नंबर दिया होगा, उस मोबाइल नंबर में आप संपर्क करके घर बैठे फॉर्म फिलअप करा सकते हैं मिनिमम कैफ़े चार्ज के साथ। चलिए हम आगे बात कर लेते हैं, इस विद्यार्थी का फॉर्म फिलअप कर लेते हैं। तो ये विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करा के छोड़ दिया था, फॉर्म फिलअप नहीं किया था अगले बार। तो इस बार क्या करेगा इसका, तो इस, इसका फॉर्म कहाँ से फिलअप होगा, यहाँ से एक्स रेगुलर या रेगुलर रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद सारे चीज़ सेलेक्ट करना है, यहाँ कुछ टाइपिंग नहीं होगा, ठीक है। आपको पहले बता दूँ यहाँ टाइपिंग कुछ नहीं होगा और टाइपिंग करना भी नहीं है, सिर्फ आपको सेलेक्ट करना है जो लिखा हुआ है सेशन सिलेबस, आपको सेलेक्ट करना है। क्यों लिखा हुआ है ये आपको आप नहीं पूछिएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है, क्योंकि कमेंट में पूछते हैं सर ये क्यों लिखा हुआ है, ये यूनिवर्सिटी पहले से लिख के भेजता है, ठीक है। किसी आपको सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ फर्स्ट सेमेस्टर आ गया, यहीं पे आप देख लीजिएगा आपका किस सेमेस्टर का फॉर्म फिलअप हो रहा है। यहीं फर्स्ट सेमेस्टर ही होगा, आपको फर्स्ट सेमेस्टर ही सेलेक्ट करना है। इतना करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, टेम्पलेट में क्लिक करना है। चलिए टेम्पलेट में क्लिक करते हैं। टेम्पलेट में क्लिक करने के बाद विद्यार्थी का एक नया डेस्कबोर्ड ओपन होगा। ये डेस्कबोर्ड ओपन होने के बाद देख सकते हैं विद्यार्थी का पूरा बायोडाटा आ गया, रजिस्ट्रेशन नंबर, कॉलेज का नाम, माता का नाम, पिता का नाम, मोबाइल नंबर, सारी चीज़ आ गया, डेट ऑफ बर्थ। तो आपको क्या करना है, यहाँ आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो यहाँ नेशनैलिटी में जो है इंडियन है तो इंडियन सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद रिलीजन जो है हिंदू, मुस्लिम, अदर जो भी है आप इस यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे स्क्रॉल करते हैं। उसके बाद कैटेगरी जो मेडी कैटेगरी जो भी है, कैटेगरी यहाँ से देख लीजिएगा कि को, कौन सा कैटेगरी में आता है, कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद मीडियम, जिस मीडियम से एग्जाम देगा विद्यार्थी, हिंदी मीडियम या अंग्रेजी मीडियम, ये आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जनरल सेलेक्ट करना पड़ेगा, मेल या फीमेल जो भी विद्यार्थी है उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फिर नीचे हम स्क्रॉल करते हैं, चलिए नीचे आ जाते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ देख सकते हैं विद्यार्थी का फिर सब्जेक्ट डिटेल्स में आएगा। तो यहाँ भी आने के बाद आपको घबराना नहीं है। देख सकते हैं इस विद्यार्थी को जो हम फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, ये विद्यार्थी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया था, ये पार्ट वन का फिर से एग्जाम देगा। पार्ट वन का मतलब एग्जाम देगा, एक पहली बार ही एग्जाम देगा, तो पहली बार ही फॉर्म फिलअप कर रहा है। तो इस विद्यार्थी का सारे सब्जेक्ट ओपन हो गया है, देख सकते हैं यहाँ पाँचों सब्जेक्ट ओपन हो गया। लेकिन जो विद्यार्थी पार्ट वन में प्रमोट हो गया था, कोई एक विषय से प्रमोट हो गया था, कोई दो विषय से प्रमोट हो गया था, तो जो विषय से प्रमोट हुआ था वो यहाँ, वो विषय यहाँ शो करेगा। कोई भी विद्यार्थी एक विषय से, मान लीजिए कोई हिंदी में प्रमोट हुआ, तो यहाँ सिर्फ हिंदी का ही डैशबोर्ड ओपन होगा, यहाँ सिर्फ यहाँ हिंदी ही खुलेगा। अगर कोई हिस्ट्री में हो गया तो सिर्फ यहाँ हिस्ट्री से ही खुलेगा, ठीक है। अगर किसी जो पहली बार फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो उसका सभी सभी सब्जेक्ट यहाँ ओपन होगा, ठीक है। यहाँ आने के बाद आपको सेलेक्ट नहीं करना, सेलेक्ट होगा भी नहीं, पहले से ही एक सेलेक्ट किया हुआ रहता है, इसलिए देख सकते हैं यहाँ सेलेक्ट नहीं होगा। सिंपली फिर यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ देख सकते हैं प्रीवियस एग्जामिनेशन डिटेल्स। यहाँ आने के बाद बहुत सारे विद्यार्थी कन्फ्यूजन हो जाता है यहाँ क्या डालेंगे प्रीवियस एग्जामिनेशन डिटेल्स में। तो आप इससे पहले पार्ट वन का जैसे फॉर्म फिलअप किए हैं तो किस एग्जाम को आप पास कर चुके हैं, तो बेखुदी हम जानते हैं कि आप इंटर पास कर गए थे, इंटर पास करके आए होंगे, तो इंटर का यहाँ डिटेल्स डालना है। तो यहाँ ट्वेल्थ लिख देंगे, क्या लिख देंगे यहाँ ट्वेल्थ लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद किस साल आप पास किए थे उस साल आपको लिख देना है, 2022 में पास किए 2022 कर देंगे, या 2023 में पास किए 2023 लिख देंगे। उसके बाद रोल नंबर पूछ रहा है, तो रोल नंबर कौन सा रोल नंबर डालूँ, कॉलेज रोल नंबर या इंटर का रोल नंबर। तो आपको यहाँ कॉलेज का रोल नंबर नहीं डालना है, आपको इंटर का मार्कशीट देख के इंटर में जो रोल नंबर लिखा रहता है वो आपको डालना है। चलिए रोल नंबर डाल देते हैं। डालने के बाद आपको फिर रिजल्ट पूछ रहा है, तो रिजल्ट आपको कि इंटर का जितना, इंटर में जितना रिजल्ट आया था, जितना नंबर आया था, तो यहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं लिखना है। यहाँ जितना नंबर आया था 315, 316 या 212 या चार साढ़े चार सौ जितना भी आया था वो आपको डालना है। चलिए ये डालने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, पेनो में क्लिक करना है। चलिए पेनो में क्लिक करते हैं। पेनो में क्लिक करने के बाद फिर ये पूछता है do you want to save, तो सिंपली फिर आपको क्या करना है, सेव में क्लिक करेंगे। सेव में क्लिक करने के बाद ये पेमेंट वाले मोड में जाएगा और यहाँ आने के बाद यहाँ मैं एक बार फिर क्लियर कर देता हूँ, जिसका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है उसका साढ़े आठ सौ रुपया कटेगा और जिसका नॉन प्रैक्टिकल है, जिसका सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल नहीं है उसका साढ़े छः सौ रुपया कटेगा। और फिर मैं एक बार और बोल देता हूँ, जो विद्यार्थी जैसे कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में प्रमोट लगा था, जैसे कि जो विद्यार्थी प्रमोट हो गया था पार्ट वन में, उसका अगर एक ही विषय का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो जो विषय में प्रमोटेड लगा हुआ था, अगर वो विषय में प्रैक्टिकल लगा हुआ है तो उसका भी साढ़े आठ सौ ही कटेगा। नहीं तो बहुत सारे विद्यार्थी क्वेश्चन करते हैं कि सर मैं तो एक ही विषय में प्रमोट लगा था, मेरा साढ़े आठ सौ कैसे कट रहा है। नहीं, जिस विषय में प्रमोट लगे थे अगर उस वह विषय प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो उसका साढ़े आठ सौ कटेगा, और जो विषय में प्रमोटेड लगे थे लेकिन प्रैक्टिकल नहीं था तो उसका साढ़े छः सौ रुपया कटेगा। डेट्स क्लियर हो गया। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ आने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, पीएनओ में क्लिक करना है। पीएनओ में क्लिक करने के बाद फिर एक नया डैशबोर्ड ओपन होगा। चलिए कुछ देर वेट कर लेते हैं। यहाँ आने के बाद सिंपली देख सकते हैं यहाँ साढ़े आठ सौ रुपये विद्यार्थी कट, कट रहा है, इसका मतलब प्रैक्टिकल है, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ ऑप्शन दिया हुआ आपका debit card, debit card, credit card, net banking, UPI, ठीक है। आप चारों में से किसी से पेमेंट करवा सकते हैं, लेकिन मैं मेरे मैं रेफर करता हूँ कि यूपीआई से पेमेंट ना करें, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से करें, ठीक है। सिंपली हम डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हैं विद्यार्थी का। चलिए डेबिट कार्ड नंबर डालेंगे, उसके बाद पीएनओ में क्लिक कर देंगे, ठीक है। पीएनओ में क्लिक करने के बाद एक ओटीपी आएगा मोबाइल नंबर में, ओटीपी डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद एक रिसीविंग प्राप्त होगा होगा। देख सकते हैं विद्यार्थी का रिसीविंग प्राप्त हो गया है, मतलब उसका फॉर्म फिलअप हो गया है। और इस रिसीविंग को अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। इसी रिसीविंग से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद पूर्णिया यूनिवर्सिटी संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। घर बैठे कोई भी फॉर्म फिलअप करने के लिए नीचे दो मोबाइल नंबर शो कर रहा है, इस मोबाइल नंबर में आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।